मौधी जी ने कहा चलो गुजरात को ठोड़ो एसे खरते हैं बाकी दोशे कुछ देशों की बात करते हैं मौधी जी अधनिस्तान की बात करेंगे लिए खुदी सी गुजरात की पाकिस्तान की बात करिए घुजरात के विश्य का चुना हो एप थोड़ी सी गुजरात की भी बात कर लीजीए दो-तीन दिन से नरेंद्र मोधी जी ने सब कुछ छोड़ दिया अब नरेंद्र मोधी जी के बाशन में नरेंद्र मोधी जी सिरफ दो चीजों के बारे में बोलते हैं आधाउं का बाशन कॉंग्रेस पार्टी पे होता है एक तरफ कहते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी को हटा दिया कॉंग्रेस पार्टी को मेंने खतम कर दिया और दूसरी तरफ उनका आधा बाशन कॉंग्रेस पार्टी के बारे में होता है मोधी जी अगर आपने कॉंग्रेस को मिटा दिया तो आधा टाइम अपना कॉंग्रेस को क्यों दे रहे हूं आधा भाशन कॉंग्रेस के बारे में और आधा भाशन नरेंदर मोधी जी ज्वायं अपने बारे में दे रहे हूं बाइस साल के बारे में आपको बताता हूं मोधी जी नहीं पता पाएंगे जितनों पैसा कॉंग्रेस पार्टी ने मन्रेगा में डाला 35,000 क्रोड रुपे हमने मन्रेगा में डाले दे पूरे देश में करोड लोगों की जिन्दगी पदल दी हिंदुस्तान की अल्गोर अस्ता थेजी से आगे बड़ी जितना पैसा हमने मन्रेगा में में डाला उतना लिए फैसा दी जे पीने और नारेंडर मोधिजी ने सिरफ गुजरात में के कमपनी को था essa नेनो कंपनी को दिया अब आब घूमते हो सखोट में घूमते हो गुजरात में भुंते हो मैं आधसे कुछना चाहता हूं 33,000 क्रोर रुपे वाली काटा नैनो गारी क्या आपको गुजराट की सरकों पे दिखाई देती है हाँ या ना आपकी जमीन चीनी आपसे पिजली लिया आपसे पानी लिया आपको यहाँ पे पानी नहीं देते है नहर हर रोज नूटती है अगर टाटा नैनो में रोज पानी मिलता है हिंदुस्तान का किसान जाता है उनके पास गुजराट का किसान जाता है हाज जोड़के कहता है मोदी जी जेटनी जी आपने हजारों करोर रुपे इनका तर्जा माद किया कृपा करके हमारा भी तस हजार बीस हजार रुपे माद कर दो हाज जोड़के कहता है हर प्रदेश में आतमेतिया करता है और नरेद्र मोदी जी अरुण जेटी जी कहते है किसानों का करजा माद करना हमारी पॉलिसी नहीं है मैं आप यहां इस्टेट से कहना चाहता हूँ आप दस तक गिनना एक, दो, पीम, चार, पांच, छे, सार, ताँ, नौ, दस दिन दिनना थस दिन कर अंदर गुझरात की कॉंग्रेस पार्टी की नहीं सरकार किसान का प्रजा माद करणे वाली फॉलिसी त्यार कर देगी और थस दिन के अंदर हम काम शुवर पड़ेगी झाल झाल झाल